हे गाइस देखो यहाँ पर आजकल के डेट में अगर आप लोग सुन रहे होंगे कि भाई अब जो जैसे कि पहले क्या था ना सर, पहले जो ट्रेन चलती थी ना सर इंडिया के अंदर वो लगभग इलेक्ट्रीफाई नहीं था, मतलब जो है वो डीजल, पहले तो सर कोल से चलता था, कोल के बाद सर क्या हुआ, कोल के बाद सर फिर, अ, डीजल से चलने लगा, कोल के बाद फिर डीजल से चलने लगा, डीजल से बंद होकर सर अगर आप देखोगे तो लगभग, अ, इलेक्ट्रिक से चलने लगा सर। अब इलेक्ट्रिक से देखोगे तो उससे भी लगभग जो है उसको चेंज करके लाया जा रहा है sir hydrogen, hydrogen next level का है सर, ये जो चीज़ आपको देखने को मिला नेक्स्ट लेवल का है। जैसे यहाँ पर अगर आप लोग देखना चाहोगे तो सर डेली खबर आते हुए नजर आ रहा है कि भाई हाइड्रोजन से चलने वाली जो ट्रेन देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आज के डेट में ये भी खबर आया है कि कौन से कौन से ऐसे स्टॉक हैं जिनको बेनिफिट हो सकता है सर। हाइड्रोजन से जब ट्रेन चलेंगे तो सर लगभग क्या होगा कि थोड़े बेनिफिट होंगे सर हमारे हमारे भारत देश को। इलेक्ट्रिसिटी बनाने में जो सर जो ये, ये लगता है वो, वो जो इलेक्ट्रिसिटी है आप किसी और चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है सर, ऐसा हो जाएगा। और इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा जो है कंटिन्यू लेवल में बनाना पड़ता है सर। कहने का मतलब है कि ट्रेन के लिए सर इलेक्ट्रिसिटी कभी रुकना नहीं चाहिए, 24 घंटे चलना चाहिए सर, है कि नहीं। कभी कभी इलेक्ट्रिसिटी ना रहा तो बहुत दिक्कत हो जाएगी सर। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी 24 घंटे रहना चाहिए। तो क्या होगा ना सर कि हाइड्रोजन रहेगा ना तो सर इंडिविजुअल ट्रेन के ऊपर रहेगा। जैसे पेट्रोल, अगर आपकी मान लेते हैं कि आपकी गाड़ी में पेट्रोल नहीं है तो सर आपकी गाड़ी रुक जाएगी, दूसरे की तो चलती रहेगी। तो इ-, इस तरीके से भारत देश को बेनिफिट हुआ है इलेक्ट्रिसिटी। और यहाँ पर हाइड्रोजन काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट भी रहेगा सर, जल्दी से जल्दी उसको रिफ्यूल भी किया जा सकता है और बहुत डिस्टेंस तक सर चल भी सकता है। एक नया सोर्स आ जाएगा जो काइंड ऑफ रिन्यूएबल सोर्स होगा सर। अभी जैसे देखोगे पावर जनरेशन के लिए सरकार को काफ़ी ज़्यादा मोटा पैसा खर्च करना पड़ रहा है, इस वजह से सरकार चाहती है कि चीप मतलब बहुत सस्ते चीज़ों में, बहुत सस्ते लेवल में कुछ ऐसा एनर्जी बना ले जो बहुत ज़्यादा जो है फ़ायदेमंद रहेगा सर। जैसे देखिए यहाँ पर आपको बताया जा रहा है एनर्जी एफिशिएंट सर, ये एनर्जी एफिशिएंट रहेगा। जैसे इलेक्ट्रिसिटी होता है ना सर, अब लोग बोलेंगे भाई इलेक्ट्रिसिटी इससे भी तो नहीं होता सर धुआँ वगैरह, तो दिक्कत क्या होता है सर, इलेक्ट्रिसिटी बिजली बनाने के लिए सर कोल का इस्तेमाल किया जाता है बहुत भारी मात्रा में सर, न्यूक्लियर पावर प्लांट का मदद लिया जाता है सर, जो कि बिजली तो बना देता है लेकिन सर वो बहुत ज़्यादा डेंजर रहता है और ज़्यादा वो बहुत महंगा भी होता है सर, बहुत महंगा होता है सर, वो मिलता भी नहीं है जल्दी, दिक्कत ये होता है। हाइड्रोजन बनाने के लिए सर अगर आप देखोगे तो सर हमारे पास समंदर पड़ा हुआ है, भारत देश का नक्शा अगर देखोगे तो इस कदर है सर, ये पूरा समंदर ही है सर, ये पूरा समंदर ही है। तो भारत देश को सबसे ज़्यादा फायदा होगा सर इसका, सबसे ज़्यादा फायदा होगा। तो ये भी एक देखने को मिल जाएगा। तो ये क्या होगा, बहुत आसानी से बन जाएगा, जीरो इमिशन देखने को मिलेगा, जो सरकार का टारगेट है। क्वाइट आपको देखने को मिलेगा, बहुत मतलब शांत रहेगा सर, स्मूथ चलता हुआ नजर आ जाएगा। एक्सटेंडेड रेंज, रेंज सर इसका बहुत ज़्यादा रहेगा, लॉन्ग रेंज तक ये जा सकता है सर, ये बताया जा रहा है। क्विक रिफ्यूलिंग सर, उसको आराम से रिफ्यूल कर सकते हैं सर, सोचो। तो यहाँ पर बताया गया है कि भाई अगर ऐसा होता है, railway stock to be benefit बताया जा रहा है, to benefit from the government plan to launch India's first hydrogen train this year. इसी साल जो है हाइड्रोजन ट्रेन जो है लॉन्च होने वाला है सर। तो इसकी वजह से कौन से कौन से कंपनियों को बेनिफिट देखने को मिलेगा सर, पूछो क्यों।
क्योंकि अगर ये सक्सेसफुली अच्छी तरीके से काम करता है तो सर सरकार चाहेगी कि जितने भी ट्रेन हो भारत देश के अंदर, अगर वो हाइड्रोजन से चले तो ज़्यादा अच्छा सर, अगर वो हाइड्रोजन से चले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा सर। तो उसके लिए क्या होगा, जो इलेक्ट्रिफिकेशन करना पड़ता है ना सर, अब लोग बोलेंगे भाई कि बिजली का कॉस्ट, उसका कॉस्ट होता क्या है सर, ट्रेन जब चलती है ना तो उसको सर लगभग जो है ऊपर से इलेक्ट्रिसिटी मिल जाती है, चार्ज नहीं करना पड़ता। लोग बोलेंगे हाँ तो ये तो अच्छी बात है, इसमें भी चार्ज नहीं करना पड़ता। सर प्रॉब्लम क्या होता है कि ये जो इलेक्ट्रिफिकेशन करना पड़ता है ना सर, जो, जो बाजू बाजू में पॉल गाड़ना पड़ता है, पॉल लगाना पड़ता है, खंभा लगाना पड़ता है, ऊपर से सर इलेक्ट्रिसिटी का वायर लेके जाना पड़ता है, ये सारी चीज़ में सर खर्चा बहुत हो जाता है, बहुत खर्चा हो जाता है सर। तो इससे क्या होगा कि सर ये सरकार को एक्स्ट्रा खर्चा करना नहीं पड़ेगा, है कि नहीं है। अभी मान लेते हैं कि सर सरकार ने मान लेते हैं पचास हज़ार करोड़ सर केवल इलेक्ट्रिफिकेशन में खर्च किए हैं, अब भाई वो तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, है कि नहीं। ऊपर से सर उसमें इलेक्ट्रिसिटी भी डालो, है ना भाई, इलेक्ट्रिफिकेशन तो कर दिया, इलेक्ट्रिसिटी भी डालो ना, है कि नहीं। अब कहने का मतलब है कि सर इलेक्ट्रिफिकेशन की जरूरत ही नहीं है, बस खाली आप उसमें रिफ्यूल कर दो, बस काम खत्म, काम खत्म सर। होता है क्या कि अभी मान लेते हैं सर ये, ये कहने का मतलब ये जगह से यहाँ से ट्रेन इधर गई, इधर गए, इधर गए, अब सर मान लेते हैं इधर भी गए, अब सरकार सर इधर भी तो इलेक्ट्रिफिकेशन करके रखी है ना, और ट्रेन मान लेते हैं कि हंड्रेड टाइम्स में से केवल इधर जो है केवल मान लेते हैं टेन टाइम्स ट्रेन इधर जाती है, और इधर मान लेते हैं ट्वेंटी टाइम्स जाती है, और इधर मान लेते हैं इधर जो है सिक्सटी टाइम ट्रेन जाती है, और ठीक है सिक्सटी टाइम्स, और इधर सर हंड्रेड टाइम ट्रेन जाती है। तो कहने का मतलब है सर ये जो यहाँ पर इलेक्ट्रिफिकेशन किया गया है, और यहाँ पर सर यहाँ पर तो पैसा पूरा वेस्ट जा रहा है ना, है कि नहीं। हमने सर हंड्रेड ट्रेन की कैपेसिटी बनाई है, लेकिन जाता केवल टेन ही ट्रेन है, तो इससे क्या हो जाता है सर हमारा एटी परसेंट पैसा बर्बाद हो जाता है। अभी मान लेते हैं कि सर फ्यूल रहेगा तो सर इधर जितने बार ट्रेन गया उतना ही पैसा देना पड़ेगा, है कि नहीं, बात खत्म हो जाएगी भाई, गया तो फ्यूल गया, है कि नहीं। जैसे पेट्रोल कैसे है सर, इस रास्ते पर जाएंगे तो पेट्रोल लगेगा ना, नहीं जाएंगे तो कैसे लगेगा सर, नहीं लगेगा। इस तरीके का फायदा होगा सर। तो कौन से कौन सी कंपनियां हैं जिनको बेनिफिट हो सकता है फ्यूचर में, उसका नाम दिया गया है यहाँ पर, आप देख लीजिएगा। एक्सपर्ट ने बताया सर रेल विकास निगम लिमिटेड सर सबसे बड़ी कंपनी है, इसको तो बेनिफिट होता ही होता नजर आ जाएगा, ये इन लोगों का मानना है सर किसी न किसी तरीके से, क्योंकि सर ये चारों तरफ से इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने में ये रहता है सर, काम करने में आगे है। जहां पर बोला जा रहा है कि भाई स्पेशलाइज्ड इन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, तो ये उस फील्ड में बहुत आगे है सर, इस वजह से उसको बेनिफिट देखने को मिल सकता है सर। उसके बाद ये जो I R F C है sir, Indian railway finance corporation, sir आप रेलवे से रिलेटेड कोई भी काम करो, कोई भी काम करो, लोन की तो ज़रूरत पड़ेगी, पैसे की तो ज़रूरत पड़ेगी। कहाँ से जाओगे sir, H D F C bank से लेने जाओगे, नहीं मिलेगा आपको पैसा। कहाँ से जाओगे सर पैसे लेने के लिए, कहीं से नहीं ले सकते, केवल आप पैसा यहाँ से ही ले सकते हो। तो सर इस कंपनी को भी फ़ायदा होगा, आप कोई भी काम करो रेलवे में भाई इनको तो फ़ायदा होगा ही होगा, है कि नहीं, बिल्कुल होगा सर। उसके बाद फिर यहाँ पर आ जाता है सर, ये देख सकते हो इरकॉन देखने को मिल जाता है, तो इसको भी देखने को मिलेगा सर बेनिफिट। और भी है दो कंपनी है, टीटागढ़ रेल, तो भाई उसके लिए क्या होगा कि सर जब हाइड्रोजन वाली ट्रेन आएंगे तो उनके लिए सर इंजन अलग बनाना पड़ेगा, क्योंकि सर वो पेट्रोल इंजन तो डीजल इंजन तो फिर sir hydrogen engine, petrol engine गलती से बोल दिया, लेकिन समझो समझो सर यहाँ पर मैं आपको क्या बोला अब जैसे कहने का मतलब है हमारे पास इलेक्ट्रिक व्हीकल होता है सर, ठीक है? पहले क्या था, पेट्रोल से चलता था सर, क्या बोलते हैं देखो व्हीकल तो सर जो होता है फोर व्हीलर जो चलते हैं सर, वो वो पेट्रोल से भी चलते हैं, डीजल से भी चलते हैं, तो दोनों का इंजन सेम होता है सर, अलग होता है। हाइड्रोजन आ जाएगा तो उसका ट्रेन अलग, उसका इंजन अलग रहेगा, इलेक्ट्रिक व्हीकल आ जाएगा तो उसका इंजन अलग रहेगा। तो कहने का मतलब है सर सब कुछ बदल जाता है, तो डब्बे भी बदलेंगे, उसके हिसाब से बनेंगे सर, तो हर चीज़ बदल जाएगा। तो इस वजह से सर टीटागढ़ को भी बेनिफिट होता हुआ नजर आ जाएगा। रेल टेल अगर देखो तो ये भी तो सर टेक्नोलॉजी वगैरह बनाती है, सारी चीज़ों से रिलेटेड काम करती है, तो सर इसको भी बेनिफिट देखने को मिलेगा। ये सारे वो कंपनी है जो हाइड्रोजन की वजह से बेनिफिट होगा, और ये एक्सपर्ट का मानना है सर, एक्सपर्ट का मानना है, याद रखिए। और अगर आप stockmarket में हो तो अपने demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह लगता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में सर।